ये देखिए दोस्तों, ये बड़ी अंजीर का पेड़ है। इसमें एक पेड़ में करीब एक क्विंटल तक फल लगते हैं और एक एक फल का वज़न करीब 25 से 30 ग्राम तक होता है। बड़ी अंजीर के फल देखने में सामान्य अंजीर की तरह ही लगते हैं और पकने के बाद इसमें जो रंगत आती है वो भी काफ़ी अच्छी आती है। पत्तियाँ देखिए, सामान्य अंजीर की तुलना में इसकी पत्तियाँ जो है काफ़ी चौड़ी पत्तियाँ हैं। इसकी चौड़ी पत्तियों के नाम से इसे ईयर Elephant fig नाम दिया गया है। इसकी पत्तियों का उपयोग प्लेट्स बनाने के लिए किया जाता है। देखिए, इसके पेड़ कैसे पूरे लदे हुए हैं। जो तना है, जो तना ज़मीन से सटा हुआ है, उससे ये जो शाखाएँ जो निकली है उसमें पूरे फल जो है लदे हुए हैं अंजीर के। आप ऊपर भी देखिए, अलग से जो शाखाएँ निकली हैं उसमें पूरी तरीके से फल लगे हुए हैं। फल का आकार देखिए, काफी अच्छे आकार के फल इसमें लगे हुए हैं। दोस्तों ये देखिए, ये ईयर Elephant fig है। इसका जो साइंटिफिक नेम है Ficus auriculata है। इस पेड़ की जो उत्पत्ति स्थल की यदि बात की जाए तो ये भारत के हिमालय क्षेत्र के अलावा नेपाल, चाइना, थाईलैंड, वियतनाम में भी ये फल, ये फलदार पौधा पाया जाता है। ये देखिए, ये इस अंजीर की खासियत ये है कि इसमें जो फल लगते हैं वो पेड़ का जो तना है उसमें उसी से ये फल निकलने लगते हैं। आप देखिए कि इसमें कितने सारे फल लगे हुए हैं और इसमें जो फल आते हैं ये ठंड के दिनों में आते हैं। इसकी जो फल होती है इसमें मिठास काफ़ी अच्छी होती है। इसका फल का जैम बनाया जा सकता है, जेली बनाई जा सकती है। इसके अलावा इसको सलाद के रूप में काट के कच्चा भी खाया जाता है। और इसको देखिए आप, इसकी जो नए पौधे की जो कट, इसकी बहुत आसानी से इस पौधे की कटिंग के सहायता से हम लोग नए पौधे भी तैयार कर सकते हैं। इस इस पौधे की नया पौधा तैयार करने के लिए हमको ये ऊपरी भाग जो दिख रहा है उसका अपने को 20 सेंटीमीटर कटिंग तैयार कर लेना है। कटिंग के बाद पत्तों को भी आधा काट लेना है और काटने के बाद इस जो तने को अपने को एक झिल्ली में लगा लेना है, जिसमें गोबर खाद होगा, मिट्टी होगी, रेत होगी, तीनों का बराबर मिश्रण लेके हमें इस तने, इस कटिंग को लगा लेना है और इस कटिंग की सहायता से एक माह के अंदर नए पौधे तैयार हो जाएँगे। ये जो आप पेड़ देख रहे हैं ये करीब सात साल, सात से आठ साल पुराना है। इसका जो पेड़ होता है करीब ये 20 फीट या उससे भी अधिक बढ़ता है और ये एक एवरग्रीन ट्री है, यानी कि इसके जो पत्ते होते हैं साल भर हरे होते हैं। इसकी पत्तियों मैं आप लोग को दिखाना चाहूंगा। दोस्तों इसकी पत्तियां मैं आप लोग को दिखाना चाहूंगा। इसकी पत्तियां देखिए, बिल्कुल बहुत चौड़ी चौड़ी पत्तियां हैं। इसकी पत्तियों का उपयोग प्लेट्स बनाने के लिए किया जाता है और इसकी पत्तियां देखिए बिल्कुल काफी चौड़ी है और इसकी पत्तियां चौड़ी पत्ती होने के कारण ही इसे ईयर Elephant fig नाम दिया गया है। और इसमें जो फल लगते हैं साल भर फल लगते हैं। इसमें जो फल आ, आने लगते हैं वो तीन साल बाद इस पेड़ में फल आना शुरू हो जाते हैं। और फल देखिए काफी इसमें गुच्छों में लगते हैं। इसमें फल का जो है कई आयुर्वेदिक महत्व भी है।
इसका इसका फल को डायरिया में कोई भी जिसे डायरिया हो, कोई जिसे डिसेंट्री हो, वो ले सकता है। इसके फल में प्रचुर मात्रा में फाइबर पाया जाता है जो कि पाचन में मदद करता है। इसके अलावा इसके फल में प्रचुर मात्रा में आयरन पाया जाता है जो कि खून बनाने में मदद करता है। और इस पौधे के तने से दूध निकलता है। इस पौधे के आप जो स्वस्थ तने हैं उसको तोड़ेंगे तो उससे दूध निकलता है। कोई भी ऐसा भाग जो कोई भी शरीर में कहीं यदि कहीं कट जाए, जल जाए, यदि कोई घाव हो जाए तो इसके दूध को उस भाग में लगा लेने में वो घाव भर जाता है। और इसके अलावा यदि मधुमक्खी डंक मार ले, यदि कोई कीट डंक मार ले तो उसके इस इसके तने से निकलने वाले दूध को आप उस भाग में लगा लीजिए, वो भाग वो दर्द कम हो जाएगा, सूजन कम हो जाएगा। जो अंजीर है इसको आप अपने गमलों में लगा सकते हैं, घर के किचन गार्डन में लगा सकते हैं, बालकनी में लगा सकते हैं। इसके अलावा लोग इसे ऑर्नामेंटल प्लांट के रूप में घरों में अपने गमले में भी लगाना पसंद करते हैं।